हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12 chemistry का मोस्ट इंपॉर्टेंट numerical को आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। और ये जो numerical है, मैंने एक सीरीज स्टार्ट किया है जिसमें हमने आपको कहा है कि numerical जो है पूरा chemistry का आपके संपूर्ण किताब के जो chemistry है उसके जो दो नंबर वाले प्रश्न होंगे, जो तीन नंबर वाले numerical होंगे, जो पाँच नंबर वाले numerical होंगे, उन सभी को हम कराएंगे। तो देखिए, ये तीन नंबर वाला numerical का पार्ट वन है। दो नंबर वाले numerical का एक वीडियो हमने बना दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में chemistry numerical का एक लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं तीन नंबर वाला ये numerical है class 12 chemistry के लिए। देखिए, यहाँ पे हमने जो भी हम numerical कराएंगे, सबसे पहली बात याद रखेंगे आप कि ये सभी numerical आपके board exam में बार-बार पूछे गए हैं। और हालांकि जैसे मैं कह दूं कि 2017 में या 22 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको ये नहीं सोचना है कि केवल इसी में न पूछा गया है, ऐसा नहीं है। इस टाइप के numerical बहुत सारे पूछे गए हैं। ठीक है, तो हमें टाइप से मतलब है कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए, अंक थोड़ा बहुत बदल देगा, ठीक है, पर क्वेश्चन का पूछने का तरीका वही रहेगा। तो उन सभी टाइप के क्वेश्चन को हम देखेंगे, समझ गए ना। तो ऐसे ही हम पढ़ेंगे और जितना आपका भागीदारी होता है जो थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन पे, उतना ही आपका numerical जो बेस्ड क्वेश्चन होते हैं उसकी भी आवश्यकता होती है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि यदि आप वीडियो के अंत तक बने रहें तो वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से आपको numerical सिखाया जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और समझ लेते हैं, ज़्यादा देरी नहीं करते हुए पहले हम numerical को समझते हैं। देखिए, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, नीचे आपको क्वेश्चन भी दिखाई दे रहे होंगे। पहला हमारा क्वेश्चन है कि यूरिया का एक विलयन भारानुसार सिक्स परसेंटेज है, तो विलयन में यूरिया तथा जल का मोल प्रभास ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन 2017 में फिर से रिपीट करके 2022 में भी पूछा गया है और इस टाइप के तो बहुत सारे क्वेश्चन अलग-अलग वर्षों में पूछे गए हैं। तो चलिए हम समझते हैं। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात हमने ये आपको बताया था numerical सॉल्व करने के लिए कि जब भी आप numerical सॉल्व करें आपको दो ही विशेष चीजों का ध्यान देना है। सबसे पहला कि आपको इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है ये आपको जानना है। तो इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, आपसे पूछा गया है कि विलयन में यूरिया तथा जल का मोल प्रभाज ज्ञात कीजिए। मतलब यूरिया का भी मोल प्रभाज ज्ञात करना है और जल का भी मोल प्रभाज ज्ञात करना है। ठीक है, तो हमारा जो लक्ष्य है वो पता चल गया कि मोल प्रभाज की हमें गणना करनी है।
उसके बाद हमने आपको दूसरी बात ये कहा था कि आपको देखना है कि इस numerical में क्या-क्या वैल्यू दिया है, उसको दिया है करके नीचे लिखा जाता है। तो वही बात हम देखें तो यहाँ पे देख रहे हैं तो लिखा है कि यूरिया का एक विलयन भारानुसार छः परसेंटेज है, छः प्रतिशत है। इसका मतलब आप समझ रहे हैं, इसका मतलब क्या है, देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन यहीं पे घुमाया हुआ है। देखिए इसका मतलब भारा अनुसार, भारा अनुसार का मतलब क्या है कि प्रश्न अनुसार आपको कह रहा है कि एक विलयन में यूरिया का जो भार है ना वो छह प्रतिशत है। ठीक है, ये आपसे कह रहा है, इतन, इतने लाइन को ही घुमा दिया है। भारा अनुसार कह रहा है ना कि यूरिया का एक विलयन भारानुसार छह प्रतिशत है। इसका मतलब क्या हुआ कि प्रश्नानुसार जो एक विलयन में यूरिया का जो भार है वो छह प्रतिशत है। तो वही बात हम लिखेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे हल। अब एक एक चीजों को ध्यान से आपको समझते जाना है। हम लिखेंगे हल। अब देखिए यहाँ पे हमें पता चल गया है जो यूरिया है, यूरिया, तो यूरिया का जो भार है वो कितना है, छः प्रतिशत। तो याद रखेंगे कि जो विलयन है, तो एक हम मान लेते हैं जो विलयन है, तो विलयन यदि सौ प्रतिशत है तो सौ प्रतिशत में से छः प्रतिशत जो क्या है, यूरिया है, तो इसका मतलब जो यूरिया का भार होगा वो छः हो जाएगा। मतलब यदि मान लेते हैं एक विलयन है, तो हम जानते हैं, ध्यान से आप समझेंगे ये बात को, ठीक है, यही सब चीजें हैं, डीप में समझेंगे नहीं, numerical कभी नहीं समझ पाएंगे। देखिए विलयन है तो विलयन दो ही चीजों से मिलकर बना होता है, एक होता है विलेय और दूसरा होता है विलायक। जब ये दोनों चीजें मिलती हैं तब जाकर विलयन बनता है। और याद रखेंगे यहाँ पे कह रहा है कि यूरिया का एक विलयन में भारानुसार छह प्रतिशत है, तो मतलब यूरिया क्या है, यूरिया को यदि हम जल में घोलेंगे ना तो यूरिया घुल जाएगा। तो जो घुलता है, ठीक है, वो क्या होता है, जो घुलता है वो ही विलेय होता है। तो यूरिया क्या है, यूरिया, यूरिया एक विलेय पदार्थ है। और विलायक क्या हो जाएगा, तो देखिए यूरिया है तो यूरिया किसमें, जल में ही ना घुलेगा, जल में, ठीक है। तो जल क्या है, एक विलायक है, और जब जल और यूरिया आपस में मिलेंगे तब जाकर विलयन बन जाएगा। तो यहाँ पे ऐसी ही बात कहा जा रहा है। तो कहा जा रहा है, हम जानते हैं कि संपूर्ण जो विलयन है ये सपोज डेट मान लेते हैं सौ ग्राम है, ठीक है, तो और इसका हम कह रहे हैं सौ ग्राम ये विलयन है, तो सौ ग्राम में से छः प्रतिशत हम कह रहे हैं कि यूरिया है, तो छः प्रतिशत का मतलब छः ग्राम यूरिया है, और बाकी जो जल है वो कितना है, वो है आ, नाइन्टी फोर ग्राम ये यूरिया जो क्या है जल है, यही ना हुआ। तो इसी से हमने निकाल लिया कि यूरिया का जो भार होगा वो छः ग्राम हो जाएगा। तो ये सब डीप में थोड़ा सा डिस्कस आ, मैंने कर लिया, जैसे आपको जो स्टूडेंट नहीं समझ पाएंगे वो आ, अब समझ रहे होंगे। तो देखिए ये छः ग्राम हमने ले लिया, बात समझ में आ रहा है कहाँ से हमने लिया, तो यूरिया का हमने भार लिख दिया। अब देखिए जब यूरिया का हम भार निकल रहे हैं ना, तो यूरिया का यूरिया यूरिया का सूत्र होता है C H four N two O. ये फॉर्मूले आपको पता होना चाहिए, नहीं तो अणुभार आप नहीं निकाल पाएंगे। तो यूरिया का सूत्र ये होता है, तो यूरिया का अणुभार, अब अणुभार हम निकाल लेते हैं। तो देखिए अणुभार हमने निकालना सिखाया है, या आणविक द्रव्यमान भी हम कहते हैं। तो देखिए ये कैसे निकलता है उस पर हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। आ, अगर आप जानना चाहते हैं तो केवल यूट्यूब पे लिखिएगा अणु अणुभार निकालना सीखें BROTHER SIR, इतना लिख के सर्च करेंगे वीडियो आपको मिल जाएगा। फिर भी न्यू है, थोड़ा सा आप समझना चाहते हैं तो समझिए। देखिए कार्बन है ना, कार्बन की संख्या एक है, तो कार्बन है तो कार्बन का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, बारह होता है, तो बारह लिख देंगे। फिर से दूसरा जो परमाणु स्टार्ट हो रहा है तो प्लस डालेंगे। फिर से देखिए कार्बन की संख्या एक है तो एक का गुणा अगर बारह में कराएंगे तो बारह ही आएगा, इसलिए वन हम नहीं लिख रहे हैं। फिर से देखिए हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन की संख्या कितनी है, चार है, तो पहले चार लिखेंगे और गुणा लिखेंगे। फिर से हाइड्रोजन के परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, एक होता है, तो वन हमने लिख दिया। फिर से प्लस देंगे। फिर से नाइट्रोजन की संख्या कितनी है, दो है, तो दो लिखेंगे। और नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, सात दूना चौदह होता है इसका, तो गुणा हम चौदह कर देंगे। फिर से प्लस हम देंगे बीच में। फिर से ऑक्सीजन की संख्या है एक, तो एक का आ, ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है सोलह, तो सोलह और गुणे एक भी करेंगे तो सोलह एकम में सोलह ही होगा, ठीक है। तो ये बात समझ गए। आगे हम इसको सॉल्व करें तो ये बारह हो जाएगा, ये चार एकम में चार हो जाएगा, और चौदह दूना अट्ठाईस हो जाएगा, और ये सोलह हो जाएगा। यदि हम इनको ऐड करें तो ये कितना आ जाएगा, बारह और चार सोलह, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस और फिर से अट्ठाईस। तो अगर हम इनको ऐड करें तो आठ दो दस और तीन दो पाँच एक छः, मतलब साठ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो देखिए हमने विलेय का जो अणुभार है वो निकाल लिया साठ, ठीक है, इतना हमने निकाल लिया। तो देखिए सबसे पहला हमने यही काम किया कि हमें जो यूरिया का भार दिया हुआ था छः प्रतिशत, मतलब छः ग्राम, तो छः ग्राम लिखकर और यूरिया का अणुभार भी हमने निकाल लिया।
इसी प्रकार यूरिया क्या है, एक विलेय है, तो उसी प्रकार एक विलयन बनाने के लिए विलेय और विलायक की आवश्यकता होती है। तो विलयन कब बनता है, जब उसमें जल भी होता है, ठीक है। तो इसका मतलब यूरिया एक पदार्थ है, तो एक पदार्थ जो विलायक होगा वो जल होगा। तो अब हम निकालेंगे जल का, जल का क्या भार। तो जल का जब भार निकालेंगे तो हम जानते हैं कि टोटल, टोटल विलयन कितना है, 100 ग्राम है, ठीक है। और 100 ग्राम में से यूरिया कितना है, 6 है, तो 6 को घटा देंगे तो जब 100 में से 6 निकल जाएगा तो कितना आएगा, 94 आएगा, और यही ग्राम हो जाएगा। तो इसका मतलब जल का जो भार आएगा वो 94 ग्राम हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा? अरे जब टोटल 100 है तो 100 में से यूरिया 6 ग्राम है, तो और जो बचा वही तो टोटल जल है ना, तो ये 94 ग्राम जो जल हो जाएगा। उसके बाद अब जल का अणुभार भी निकाल लेते हैं। तो जल का, जल का फॉर्मूला एच टू ओ होता है, जल का अणु भार। तो जल का यदि हम अणुभार निकालते हैं तो समझिएगा हाइड्रोजन की संख्या कितनी है, 2 है तो 2 लिखेंगे। हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान 1 होता है तो 1 से गुणा करा देंगे, फिर से बीच में प्लस। ऑक्सीजन की संख्या है 1 तो लिखने की जरूरत नहीं है, ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है 16। तो अगर हम देखें इसको तो 2 एकम में 2 और 16, तो ये टोटल 18 हो जाएगा। तो इसका मतलब कि जो आणविक द्रव्य, जो आणविक द्रव्यमान या अणुभार जो जल का है वो 18 है। तो देखिए हमने दो चीजें अभी तक आपको ज्ञात करा दिया है। सबसे पहले जो यूरिया है जिसे हम विलेय भी कह सकते हैं, तो विलेय का भार हमने ज्ञात किया, फिर से इसका अणुभार ज्ञात कर लिया जो यहाँ पे है। फिर से जो विलायक है जिसे हम जल कहेंगे, तो जल का भार हमने ज्ञात किया, फिर से जल का अणुभार भी हमने ज्ञात कर लिया। उसके बाद अब हमारा क्वेश्चन, अ, स्टार्ट होता है कि इसमें कह रहा है कि विलयन में यूरिया का मोल प्रभाज और तथा जल का भी मोल प्रभाज ज्ञात करना है। तो पहले हम ज्ञात करते हैं, पहले आप समझिएगा, पहले हम इतनी बात जानते हैं, ध्यान से समझेंगे, इन्हीं सभी बातों को आपको जानना है। मोल प्रभाज इक्वल टू क्या होता है, मोल प्रभाज, मोल प्रभाज इक्वल टू होता है ना कि मान लेते हैं जिसका आप मोल ज्ञात कर रहे हैं, मान लेते हैं हम यूरिया का ज्ञात कर रहे हैं, ठीक है, यूरिया का मान लेते हैं मोल प्रभाज हमें ज्ञात करना है, तो फॉर्मूला क्या होता है, यूरिया के, यूरिया की मोलों की संख्या, यूरिया की मोलों की संख्या अब बटे क्या होता है, कुल मोलों की संख्या, कुल कुल मोलों की संख्या। कुल मतलब क्या? कुल मतलब कि जो यूरिया के मोल होंगे, मतलब यूरिया, कुल मोलों की संख्या का मतलब यूरिया का जो मोलो होगा, यूरिया का जो मोल होगा, मोलों की संख्या होगा वो, और फिर से जो जल के मोलों की संख्या होगा वो, उन दोनों को हम जोड़ देंगे तभी तो कुल मोल होंगे ना, तो कुल मोलों की संख्या, ये फॉर्मूला होता है। तो हमें सबसे पहले जब यूरिया का अगर मोल प्रभाज ज्ञात करना है तो सबसे पहले हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि यूरिया के मोलों की संख्या हम ज्ञात करें, उसके बाद ना हम ज्ञात कर पाएंगे यूरिया के मोल प्रभाज। ये हमारे दिमाग में होना चाहिए। तो हम जानते हैं, हम क्या जानते हैं, थोड़ा सा समझिएगा। आ, मैं इधर साइड में कर दूं, ठीक है, तब तब आप समझिएगा, उधर आपको ध्यान नहीं देना है, ये तो मैंने ऐसे ही रफ के लिए बताया है कि आपको याद रखना है। अब समझिए, हम यूरिया के मोल, मोलों की संख्या निकालते हैं। यूरिया के मोलों की संख्या, यूरिया के मोलों की संख्या हम निकालेंगे तो मोल, मोलों की संख्या या मोल, ठीक है, मोलों की संख्या कहें या मोल, मोल लिख देते हैं, ठीक है। तो मोलों की संख्या, चलिए मोलों की संख्या ही हम लिख देते हैं, मोलों की संख्या। तो मोलों की संख्या इक्वल टू होता है भार बटे अणुभार, ठीक है, भार बटे अणुभार होता है, ठीक है। तो हम जानते हैं कि यूरिया का भार कितना है, 6 ग्राम है। अब आप समझिएगा, यूरिया का जो मोलों की संख्या, यूरिया का कितना है, 6 है, और यूरिया का अणुभार कितना है, अणुभार 60 है, तो 60 हमने लिख दिया। अब अगर हम इसको करें तो वन अपान टेन आ जाएगा, ठीक है, छः एकम में छः और छः दा में दस, आ, साठ का हो जाएगा, तो वन अपान टेन। अगर हम इसको भाग देते हैं तो जीरो दशमलव एक आता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यूरिया के मोलों की संख्या 0.1 आ जाएगा। तो इसी प्रकार, इसी प्रकार आप थोड़ा सा ध्यान से आप समझेंगे, मैं इसे मिटा दे रहा हूं, ठीक है, इसे मैं मिटा दे रहा हूं। इसी प्रकार हम क्या करते हैं, जैसे हमने यूरिया के मोलों की संख्या ज्ञात कर लिया, उसी प्रकार जल के भी मोलों की संख्या ज्ञात कर ले रहे हैं, जिसे जल का जब, आ, मोल प्रभास निकालें तो उसमें आवश्यकता पड़ेगी। तो इसी प्रकार हम क्या करते हैं, आ, जल का मो, आ, मोलों की संख्या, जल की मोलों की संख्या, तो जल की मोलों की संख्या इक्वल टू भार बटे अणुभार होता है, यही ना होता है। आगे हम बढ़ते हैं, देखिए भार कितना है, मोलों की संख्या, भार कितना है, जल का भार है 94 है, तो 94 हमने लिख दिया। अणुभार कितना है, तो इसका अणुभार है 18, ठीक है, तो 18 हमने लिख दिया। अब हम समझेंगे तो अगर हम इसको काटें तो अगर दो नवा अठारह दो बार में इसको काटते हैं तो दो चौको आठ दो सते चौदह, ठीक है जी, मतलब सैंतालीस दशमलव सैंतालीस बाई नौ आता है। आ, उसके बाद नौ पचे, अगर फिर से हम भाग देते हैं मोलों की संख्या, अगर हम इसमें भाग देते हैं तो नौ पचे पैंतालीस और फिर से दो बचेगा तो नौ दूना अट्ठारह, लगभग पाँच दशमलव दो आएगा, ठीक है। तो ये हमारा निकल गया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पे हमने क्या ज्ञात किया था, यूरिया के मोलों की संख्या ज्ञात कर लिया, फिर से हमने जल के मोलों की संख्या ज्ञात कर लिया। तो जब इतना सब हम करेंगे उसके बाद अब आते हैं हम यूरिया के मोल प्रभाज हम ज्ञात कर पाएंगे। तीन नंबर का क्वेश्चन है, इतना इजी तो है नहीं, तो हम लिखेंगे तब यूरिया का मोल प्रभाज, तो यूरिया का मोल प्रभाज इक्वल टू हमने क्या बताया था कि यूरिया के मोल, मतलब यूरिया का मोल प्रभाज इक्वल टू होता है यूरिया के मोलों की संख्या बटे कुल मोलों की संख्या, यही नहीं बताया था। तो यूरिया के मोलों की संख्या कितना हमने ज्ञात किया है, 0.1, तो हम लिखेंगे 0.1 लिख देते हैं। अब बटे कुल मोलों की संख्या, कुल का मतलब होता है कि यूरिया के मोलों की संख्या और जल के मोलों की संख्या, जब ये दोनों ऐड होंगे तभी तो कुल मोलों की संख्या होगा ना। तो कुल मोलों की संख्या मतलब यूरिया के मोलों की संख्या 0.1 और प्लस और क्या करेंगे, जो जल है, जल के मोलों की संख्या कितनी है, 5.2 है। तो ये अब दोनों ऐड हो जाएंगे तब जाकर कुल मोलों की संख्या हो जाएगा, समझ रहे हैं ना। तो अब हम लिखते हैं आ, यूरिया के मोल प्रभाज या मूल अंश भी कह सकता है। आप समझिएगा ये 0.1 हो गया और ये अगर दोनों ऐड होते हैं तो कितना हो जाएंगे, 5.3 हो जाएंगे, यही ना होगा, बिल्कुल यही होगा। अगर हम इनमें दोनों में ऊपर 10 का और नीचे 10 का गुणा करा देते हैं, गुणा भाग, तो ये कितना हो जाएंगे, ये हो जाएगा मोल प्रभाज is equal to ये हो जाएगा टेन और ये कितना हो जाएगा तिरपन। ठीक है, सॉरी ये टेन नहीं होगा, ये वन हो जाएगा। ठीक है, मैं इसी कलर से लिख दे रहा हूँ। ठीक है, ये वन हो जाएगा और ये तिरपन हो जाएगा। तो ये देखिए ये हमारा निकल गया है। आप चाहें तो इसको दशमलव के रूप में भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या इतना लिख देते हैं फुल नंबर आपको मिलेंगे, इससे कंफ्यूज नहीं होना है। या एक में आप तिरपन तिरपन का भाग दे दीजिएगा, जितना आएगा दशमलव में लिख दीजिए। तो देख रहे हैं यूरिया के मोल प्रभाज हमने कैसे ज्ञात किया। इसी प्रकार अब फिर से हमें जल का भी मोल प्रभाज ज्ञात करना है। उसको ज्ञात करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको समझाना चाहता हूं कि देखिए हमें कैसे हमने इसको सॉल्व किया। देखिए हमें केवल दिया गया था विलयन का भारानुसार छः प्रतिशत है, तो देखिए हमने विलेय का भार पहले निकाल लिया। ठीक है, तो विलेय का अणु जो विलेय है मतलब यूरिया का भार निकाला, तो यूरिया का अणुभार भी क्यों निकाला, अणुभार तुरंत हमने निकाल लिया, क्यों? क्योंकि हमें पता था कि जब यूरिया का हम मोलों की संख्या निकालेंगे तो उसमें अणुभार की आवश्यकता पड़ेगी, तो इसलिए अणुभार भी निकाल लिया। ठीक है, तो उस प्रकार हमने ये विलेय यूरिया के मोलों की संख्या हमने ज्ञात किया। उसी प्रकार जब जल का हमने भार निकाला तो अणुभार इसलिए निकाला क्योंकि हमें पता था कि जल का जब मोल मोलों की संख्या ज्ञात करेंगे तो उसमें अणुभार की जरूरत पड़ेगी, और तब हमने निकाला है तो यूरिया जो जल का मोलों मोलों की संख्या इतना आया है। उसके बाद हम जानते थे कि दोनों आ, यूरिया के मोल प्रभाज इक्वल टू यूरिया के मोल आ, मोलों की संख्या बटे कुल मोलों की संख्या, मान पुटअप किए हैं तो ये आया है। बात समझ रहे हैं? तो आगे हम सॉल्व करते हैं और उसके बाद अब हम देख लेते हैं किसका, आ, जल के मोलो मोल प्रभाज। तो जल का मोल प्रभाज समझिएगा, तो जल के मोल प्रभाज क्या होता है, जल का मोल प्रभाज इक्वल टू हो जाएगा जल के मोलों की संख्या। तो जल के मोलों की संख्या कितनी है, 5.2 है, तो 5.2 लिख दिया। अब बटे कुल मोलों की संख्या, कुल मतलब इसका और इतना, मतलब यूरिया के मोलों की संख्या 0.1 है और इसका जल के मोलों की संख्या 5.2 है। तो अगर हम इसको देखें, ऐड करें तो मोल प्रभाज इक्वल टू फाइव पॉइंट टू, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएंगे, सॉरी यहाँ पे बीच में प्लस रहेगा, ठीक है, सॉरी यहाँ पे बीच में प्लस रहेगा, तो 5.2 और 0.1 अगर ऐड होते हैं तो 5.3 हो जाएंगे, ये हो जाएगा। अगर हम इन दोनों में 10-10 का गुणा करा दें, गुणा और भाग, तो ये मोल प्रभाज। तो मोल प्रभाज इक्वल टू कितना हो जाएगा, आ, ये बावन हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, तिरपन हो जाएगा। ठीक है, तो इतना आपका ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा और ये भी आपका आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है? तो ये जल के मोल प्रभाज हमने ज्ञात कर लिया बावन बाई तिरपन। यदि हम तिरपन से बावन में भाग देते हैं तो मुझे लगता है कि 0.9 ऐसे कुछ आ जाएगा, 0.912 ऐसे कुछ आएगा। ठीक है, आप भाग देकर देख सकते हैं या आप इतना भी लिखते हैं तो आपको फुल नंबर मिलेंगे। तो हमसे क्वेश्चन में यही पूछा गया था कि विलयन में यूरिया और जल का मोल प्रभाज ज्ञात कीजिए। तो हमने यूरिया का मोल प्रभाज ज्ञात कर लिया, फिर से जल का मोल प्रभाज ज्ञात कर लिया है। तो देखिए इतना सब सॉल्व करने के पश्चात आपको तीन नंबर मिलेंगे। और ये ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है, अभी तो इससे बहुत ज़्यादा हार्ड हार्ड क्वेश्चन है। तो हम बेसिक से आपको लेकर चल रहे हैं, ठीक है, कि आपको समझ में आ जाए। इसलिए जब हम दो नंबर वाला numerical कराए थे तो मैंने यही कहा था कि देखिए ये आपका बेसिक है, आधार है, इसके बाद जो भी numerical का क्वेश्चन आएगा वो सब हार्ड आएंगे, बड़े-बड़े आएंगे, तो बेसिक पढ़ना आवश्यक है। तो फिर भी बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने उस वीडियो को देखा, प्यार दिया, सपोर्ट किया, और बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने शायद उनको हल्के में ले लिया। ठीक है, तो हल्के में नहीं लेना है, मन लगाकर आपको पढ़ाई करना है। मैं यही कहूँगा numerical बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके board exam के लिए। और numerical हम सीरीज स्टार्ट किए हुए हैं तो हम उसको अंत तक लेकर जाएंगे। पूरा आपको संपूर्ण किताब के physics और chemistry का numerical हम आपको इसी चैनल पे कराएंगे। तो चैनल पे यदि न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और भी अभी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, उन सभी को हम देखेंगे। स्क्रीनशॉट। तो चलिए दोस्तों अब हम देख लेते हैं अपने अगले प्रश्न को। तो यहाँ पे हमारा दूसरा प्रश्न है जो कह रहा है कि भारानुसार 20% पोटेशियम कार्बोनेट के विलयन की मोललता ज्ञात कीजिए। 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ पे के का मतलब पोटेशियम का मान दिया उनतालीस। ये मान क्या है? परमाणु भार है। पोटेशियम का उनतालीस होता है, कार्बन का बारह होता है, ऑक्सीजन का सोलह होता है। ये तो हमें पता भी है, बट, अ, क्वेश्चन में दे दिया है। देखिए इसी टाइप का अभी तो हमने numerical सॉल्व किया है ना, इसी टाइप का तो सॉल्व किया, बट इसमें क्या हम मोललता कह दिया, उसमें मोल प्रभास कह रहा था, बट क्वेश्चन का पूछने का जो तरीका है वही है। सब समझ में आएगा, जब हल करेंगे ना तो आपको समझ में आएगा। सबसे पहले कह रहा है कि भारानुसार मतलब प्रश्न के अनुसार जो भार दिया है वो 20% है पोटेशियम कार्बोनेट का। अब किसमें? पोटेशियम कार्बोनेट के विलयन में। तो एक विलयन है जिसमें पोटेशियम कार्बोनेट का जो भार है वो 20% है, तब जाकर हमें उसी पोटेशियम कार्बोनेट का मोललता की गणना करना है। तो ये हमारा क्वेश्चन है।
तो चलिए हम क्वेश्चन को हल करते हैं। हल करेंगे तभी आपको समझ में भी आएगा। तो हम लिखेंगे आ, हल। सबसे पहली बात तो हमें पता है कि आ, पोटेशियम जो कार्बोनेट होता है, पोटेशियम कार्बोनेट, ठीक है जी। देखिए जो पोटेशियम कार्बोनेट है तो पोटेशियम कार्बोनेट का इसका भार दिया है 20 प्रतिशत। तो अगर हम मान लेते हैं कि विलयन है 100 प्रतिशत, तो उसका 100 ग्राम मान लेते हैं विलयन अगर 100 ग्राम, अगर ऐसे देना तो विलयन 100 ही ग्राम होता भी है, ऐसे हम मानते हैं, ठीक है। तो विलयन यदि 100 ग्राम है तो 20 प्रतिशत का मतलब 20 ग्राम पोटेशियम हाइड्रोक्स पोटेशियम कार्बोनेट है। तो विलयन का जो भार आया, सॉरी यहाँ पे भार हमने नहीं लिखा, सॉरी, विलयन का भार वो कितना हो जाएगा, 20 ग्राम हो जाएगा, ठीक है जी। इतनी बात आप समझ गए। उसके बाद आता है कि जो पोटेशियम कार्बोनेट का भार हमने ज्ञात कर लिया, तो इसी के साथ साथ हम इसका अणुभार भी ज्ञात कर लेते हैं। क्यों, वो आपको आगे समझ में आएगा। तो पोटेशियम कार्बोनेट जिसका सूत्र होता है के टू सी ओ थ्री का अणुभार या आणविक द्रव्यमान भी हम कह सकते हैं, तो इसका हम ज्ञात करेंगे। तो पोटेशियम का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, उनतालीस होता है, तो उनतालीस लिख देंगे। और संख्या कितनी है, दो है, तो दो से गुणा करा देंगे और फिर से प्लस देंगे। फिर से आता है कार्बन, कार्बन की संख्या है एक, तो कार्बन का परमाणु द्रव्यमान है बारह, तो बारह और गुणे एक कर देंगे, तो बारह एकम में बारह ही होता है, उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बट चलिए कोई बात नहीं। ऑक्सीजन की ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है सोलह, तो सोलह लिख देंगे और सोलह गुणे ऑक्सीजन की संख्या कितनी है, तीन है, तो हम तीन से गुणा करा देंगे। बात समझ में आ रहा है। ऐसे ही हम आणविक आणविक द्रव्यमान या अणुभार निकालते हैं। अगर हम इसको आगे सॉल्व करें तो उनतालीस दूना कितना होता है, अठहत्तर, नौ दूना अठारह और तीन दूना छः एक सात, अठहत्तर हो जाएगा। बारह एकम में बारह और सोलह तिया अड़तालीस। अगर हम इसको ऐड करें तो आठ, आठ नौ सोलह, सत्तर अठारह हो जाएगा और फिर से चार एक पाँच और सात पाँच बारह और बारह एक तेरह, मतलब एक सौ अड़तीस आ जाएगा। और ये क्या आ जाएगा, अणु भार। तो अगर आप ध्यान से देखें तो ये हमने अणुभार भी ज्ञात कर लिया। ठीक है, एक बार और मैं आ, देख लूं, आठ सोलह सोलह अट्ठारह के आठ और चार एक पाँच सात पाँच बारह एक तेरह, ठीक है, एक सौ अड़तीस आ जाएगा। तो देखिए हमने सबसे पहले पोटेशियम कार्बोनेट का भार ज्ञात कर लिया, फिर से अणुभार हमने ज्ञात कर लिया। अब हम जानते हैं कि एक विलयन है तो इसमें एक पोटेशियम कार्बोनेट है, तो एक क्या होगा, जल होगा जिसमें पोटेशियम कार्बोनेट घुला होगा। तो अब ये तो विलेय है, जो घुलता है वो विलेय होता है, तो विलायक भी हम ज्ञात कर लेते हैं। विलायक मतलब कि जल का भार, तो अगर हम जल का भार ज्ञात करें तो टोटल हम विलयन जानते हैं सौ है, तो 100 में से 100 ग्राम में से यदि 20 ग्राम मतलब पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को घटा देंगे, पोटेशियम कार्बोनेट को 20 ग्राम को घटा देंगे तो 100 में से 20 गया तो 80 जो आएगा, तो ये 80 ग्राम जो होगा ये क्या हो जाएगा, जल का भार हो जाएगा। तो ये तो जल का भार हो गया। इसी प्रकार इसका अणुभार अगर निकालें, जल का अणुभार मतलब एच टू ओ का, तो अणुभार कैसे निकलेगा, जल की संख्या, जल का परमाणु हाइड्रोजन का कितना होता है, परमाणु द्रव्यमान होता है एक, तो एक कर देंगे और संख्या है दो तो दो से हम गुणा करा देंगे, बीच में प्लस ऑक्सीजन की संख्या एक ही है तो लिखने की जरूरत नहीं, ऑक्सीजन का होता है सोलह, अगर हम इनको ऐड करें तो दो और ये सोलह मतलब ये अठारह हो जाएगा। तो हम देखिए यहाँ पर फिर से हमने क्या ज्ञात कर लिया, जल का भी अणुभार या आणविक द्रव्यमान हमने ज्ञात कर लिया है। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है बट फिर भी हमने ज्ञात कर लिया, यदि आप नहीं भी ज्ञात करेंगे तो भी कोई ज़रूरत नहीं है इसका, ठीक है, कोई बात नहीं है। चलिए हम आगे अब सॉल्व कर लेते हैं। देखिए हमें क्या ज्ञात करना है, विलयन की मोललता की गणना करना है। तो हमें पता है कि मोललता, मोललता इक्वल टू क्या होता है, मोललता इक्वल टू होता है ना कि विलेय का भार, ठीक है, ध्यान से आप समझेंगे, विलेय का भार बटे विलेय का अणुभार और प्लस क्या होता है, विलयन का, विलयन का आयतन, सॉरी विलयन का भार होता है। समझ में नहीं आया, देखिए एक बार और समझ लीजिए। मोललता इक्वल टू होता है विलेय का भार बटे विलेय का ही अणुभार, और फिर से होता है विलयन नहीं, याद रखेंगे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, विलयन नहीं विलायक का भार, विलायक का भार, और वो भी किसमें, तो किलोग्राम में हमें लिखना है। किसमें, किलोग्राम में। तो याद रखेंगे विलेय का भार बटे विलेय का अणुभार, और फिर से विलायक का भार होता है वो भी केजी में। अब समझते हैं हम, तो हम अगर इसको सॉल्व करें तो मोललता का ही हमें गणना करना है। तो अगर हम देखें तो विलेय का भार कितना है, विलेय का भार अगर हम देखें तो ये पोटेशियम कार्बोनेट क्या है, एक विलेय है, यही तो घुल रहा है ना जल में, तो ये विलेय होगा, ये विलायक होगा। विलेय का भार है 20, तो हमने 20 लिख दिया। फिर से विलेय का अणुभार कितना है, 138 है, 138 है, और फिर से प्लस, और उसके बाद फिर से कह रहा है कि विलायक का भार, तो विलायक का जो भार है याद रखेंगे विलायक जल है तो जल का भार कितना है, 80 ग्राम है। तो याद रखेंगे, मैं इसे थोड़ा सा मिटा दे रहा हूं, ठीक है, बात समझिएगा, यही आवश्यकता पड़ती है तो हमें लिखना पड़ता है, ठीक है, इसकी आवश्यकता नहीं है। देखिए विलायक का जो भार है वो हमें 80 ग्राम में दिया है और हमें फॉर्मूले में केजी में चाहता है, तो हम केजी में यहीं से चेंज कर लेते हैं। तो भार इक्वल टू 80 ग्राम दिया है ना, तो 80 में यदि हम 1000 से भाग दे देते हैं तो जब इसका भाग देंगे ना तो अब ये केजी में हो जाएगा, किलोग्राम में। तो अगर हम इसका भाग देते हैं तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। और ये क्या बचा, भार इक्वल टू अगर हम देखें तो ये 8 हो गया और ये ten to the power two हो जाएगा। अगर हम इसको ऊपर ले जाते हैं तो ten to the power plus two है, ऊपर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा। तो यहाँ से जो हमारा भार आएगा ना, किसका भार, विलायक का, विलायक का जो भार आ जाएगा वो two into ten to the power minus two K G आ जाएगा। समझ रहे हैं, ये ten to the power plus two है, ऊपर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हमने ज्ञात कर लिया जो है विलायक का भार इतना होता है। तो देखिए यही बात eight into ten to the power minus two है, इसी को हम यहाँ पे लिखेंगे eight into ten to the power minus two, ठीक है, ये हमने यहाँ पर लिख दिया केजी में हमने ज्ञात करके। अब यही इसी को अब हम हल कर देंगे, हमें समझ में आ जाएगा। अगर हम इसको हल करें तो देखिए ये 20 है तो 20 हमने लिख दिया। फिर से हम समझिएगा ये ten to power minus two नीचे है माइनस में, तो ऊपर इसको हम भेजते हैं तो प्लस में हो जाएगा, तो ये ten to the power two हो जाएगा। और ten to the power two का मतलब क्या है, 100 है। Ten to the power two का मतलब क्या है कि 100 है। 10 गुणे 10 करेंगे तो 100 ही ना होगा, तो ये ten to the power two को 100 हम लिख सकते हैं, तो 100 हमने लिख दिया। उसके बाद वन थ्री, आ, आ, क्या है, एक सौ अड़तीस है, ये 8 है। अगर हम इसको सॉल्व करें, अब ध्यान से समझेंगे आप, अगर हम इसको क्या करें, चार दूना आठ होता है और चार पच्चे बीस होता है, यही नहीं होता है। तो ये कितना आ जाएगा, पाँच, पाँच में अगर सौ का गुणा करेंगे तो पाँच सौ ऊपर हो जाएगा, और नीचे अगर एक सौ अड़तीस में दो का गुणा करेंगे तो आठ दूना सोलह के छः और तीन दूना छः एक सात, दो एक में दो, दो सौ छिहत्तर आ जाएगा। ठीक है, दो सौ छिहत्तर आ जाएगा। अब याद रखेंगे, या तो आप, या तो आप इतने पर ही आंसर को छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या इसी को आप दो सौ छिहत्तर में 500 का भाग दे देंगे तो आपका कितना आएगा, दो दशमलव ऐसे कुछ आएगा, दो दशमलव एक दो ऐसे कुछ आ जाएगा। तो या तो आप यहीं पे छोड़ दीजिए, या आप इसको चाहें तो आप लिख सकते हैं दशमलव में भी। और इसका मात्रा क्या लिखेंगे, मोल प्रति मोल आ, प्रति केजी, ठीक है ना, मोल प्रति केजी यही लिख देंगे। तो ये हुआ आपका क्वेश्चन का आंसर, जो कि आपको समझ में आ गया होगा। देखिए उसी टाइप का क्वेश्चन है, भार ज्ञात करना, अणुभार ज्ञात करना, फिर से फॉर्मूला पे पुटअप करना आपका आ जाएगा। मेन चीज ये है कि आपको फॉर्मूले पता होना चाहिए। यदि आपको फॉर्मूला नहीं पता तो आप क्वेश्चन को हल नहीं कर पाएंगे। क्वेश्चन हल तभी आप कर पाएंगे जब आपको फॉर्मूले पता हो, और फॉर्मूला पता होगा तभी जब आपको फॉर्मूले पर ध्यान दिए होंगे, उसको याद किए होंगे। इसलिए हम कहते हैं कि फॉर्मूले पर पर्सनली हमने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप फॉर्मूले के वीडियो जरूर देखिए। आप यूट्यूब पर केवल इतना ही लिखेंगे ना कि class twelfth chemistry formula brother sir, इतना लिख के सर्च कीजिए, आपको तुरंत वो वीडियो मिलेगा और वहां से पूरे किताब के फॉर्मूला जो केमिस्ट्री का है उसकी पढ़ाई कर सकते हैं। इसी प्रकार फिजिक्स का भी फॉर्मूला आप पढ़ सकते हैं। बात समझ में आ गया होगा। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, थोड़ा सा हम डिफरेंट टाइप के और भी numerical जो है उसको हम देख लेते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट। ये दोस्तों अब हम देख लेते हैं अपने अगले प्रश्न को। तो यहाँ पे हमारा अगला प्रश्न है, नीचे आपको क्वेश्चन भी दिखाई दे रहे होंगे। देखिए इस टाइप के बहुत सारे numerical पूछे गए हैं। इस टाइप का मुझे याद है कि दो नंबर में भी हमने numerical आपको कराया था। ठीक है, तीन नंबर में भी इस टाइप के numerical बहुत सारे पूछे गए हैं। यही है कि दो नंबर में थोड़ा सा आसान पूछता है और तीन नंबर में थोड़ा सा हार्ड कर देता है, फिर भी हम समझेंगे। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि वन पॉइंट 1.822 ग्राम कार्बनिक यौगिक, इसका कोष्ठ में कर दिया है अणुभार इक्वल टू 155, मतलब कितना 155 है। इसका मतलब क्या हुआ कि पहले मैं क्वेश्चन पढ़ लेता हूं, उसके बाद हम समझाएंगे। तो इतने, इतने मतलब इतने ग्राम कार्बनिक यौगिकों का अणुभार 155 को 100 ग्राम बेंजीन में घोलने पर हिमांक में 0.60 डिग्री सेल्सियस की कमी पाई गई, तो बेंजीन का मोलल अवनमन स्थिरांक की गणना कीजिए। और ये 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है।
देखिए इसमें क्या हमसे कह रहा है, इसको हम ध्यान से समझेंगे तो हमें समझ में आएगा। पहला हमारा टारगेट क्या रहता है, पहला numerical में हमारा यही टारगेट रहता है कि हमसे इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है उसको हमें जानना। तो हमें ये पता चल गया कि बेंजीन के मोलल अवनमन स्थिरांक की गणना कीजिए। तो मतलब हमें मोलल अवनमन स्थिरांक की गणना करना है, ये हमें पता चल गया। उसके बाद दूसरा हमारा यही टारगेट रहता है कि मैं यही कहता हूं कि दूसरा जो वैल्यू दिया है, जो मान दिया है, उसको लिखना होता है। तो वही हम दिया है करके लिखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे हल, आप समझिएगा, हम लिखेंगे, देखिए कह रहा है कि कार्बनिक यौगिक जो है, इतना ग्राम कार्बनिक यौगिक जिसका अणुभार 155 है, 55 को 100 ग्राम बेंजीन में घोलने पर, याद रखेंगे एक बात कि 100 ग्राम बेंजीन में घोलने पर, तो ये बताइए इसी को ना घोल रहे हैं बेंजीन में, तो जब इसको कार्बनिक यौगिक को घोल रहे हैं तो कार्बनिक यौगिक क्या हुआ, विलय हुआ, और जो बेंजीन है वो विलायक हुआ। ये बात आपको समझना पड़ेगा। जो घुलता है वो विलय होता है और जो अपने अंदर घुलाता है वो विलय होता, विलायक होता है। तो वही बात है। तो ये कार्बनिक यौगिक है। अब इसमें नाम नहीं दिया है कि कार्बनिक यौगिक कौन सा है, तो हम यही लिखेंगे कि कार्बनिक, कार्बनिक यौगिको, यौगिक, कार्बनिक यौगिक का भार। तो कार्बनिक यौगिक का भार, तो याद रखें कार्बनिक यौगिक क्या है, विलय है, विलय है। आइए इसको कोष्ठ में हम कार्बनिक यौगिक कर दे रहे हैं। तो विलय का जो भार है इसको स्मॉल डब्ल्यू से हम दर्शाते हैं। तो स्मॉल डब्ल्यू इक्वल टू कितना लिखेंगे, 1.822 ग्राम, इतना हमने लिख दिया। उसके बाद कह रहा है कि अणुभार कोष्टक में दे दिया 155, मतलब विलय का जो अणुभार है या आणविक द्रव्यमान भी हम कह सकते हैं, अणु भार, जिसे हम अणुभार को याद रखेंगे हम स्मॉल एम से दर्शाते हैं। तो ये कितना है, 155 है, ठीक है, 155 है। तो इतना हमने लिख दिया। उसके बाद समझिएगा, उसके बाद कह रहा है कि इतना को 100 ग्राम बेंजीन में घोलने, घोलने पर, 100 ग्राम बेंजीन में घोल रहे हैं, तो बेंजीन में घोल रहे हैं तो इसका मतलब बेंजीन क्या है, विलायक है। तो हम लिखेंगे विलायक, विलायक कौन है, बेंजीन है। कोष्ठ में हम कर दे रहे हैं जिससे समझ में आए। तो विलायक का जो भार दिया है तो विलायक के भार को हम कैपिटल डब्ल्यू से दर्शाते हैं, तो विलायक का भार 100 ग्राम दिया है, तो 100 ग्राम हमने लिख दिया। तो कह रहा है कि 100 ग्राम बेंजीन में घोलने पर हिमांक में 60 डिग्री सेल्सियस की कमी हो जाती है। तो आपको ये ध्यान देना है, क्या कह रहा है, 60 डिग्री सेल्सियस, सेल्सियस मतलब ताप का मान दिया है, तो ताप का मान हमें कितना दिया है, ताप टी एफ से हम प्रदर्शित इसको करते हैं, तो ताप का मान कितना दिया है, 60, 60 डिग्री सेल्सियस दिया है, यही ना दिया है, 60 डिग्री हमने लिख दिया, तो सेल्सियस यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है, 60 मान दिया है ना, 0.6 दिया है, 0.16, तो ये हमने लिख दिया। उसके बाद कह रहा है कि बेंजीन में मोलल अवनमन स्थिरांक की गणना कीजिए। 60 डिग्री सेल्सियस है तो डिग्री सेल्सियस में लिख देता हूँ। आ, अब हमें मोलल अवनमन स्थिरांक की गणना करना है, तो हम जानते हैं, मैं रेड पेन से लिख देता हूँ, मोलल, इतने में नीचे हो नहीं पाएगा, मैं इधर ही कर दे रहा हूँ, ठीक है। आ, क्या बेंजीन का मोलल अवनमन स्थिरांक, तो देखिए बेंजीन का मोलल अवनमन स्थिरांक की गणना करना है, तो मोलल अवनमन स्थिरांक का हम फॉर्मूला जानते हैं कि K F, K F is equal to M into del T F into capital W into thousand by small W होता है। ये बात हम जानते हैं। देखिए ये फॉर्मूला है, आपको याद रखना है कि मोलल अवनमन स्थिरांक को के एफ से प्रदर्शित करते हैं। और के एफ इक्वल टू होता है स्मॉल एम। स्मॉल एम का मतलब क्या है? स्मॉल एम का मतलब है विलेय का अणुभार। फिर से del, आ, del T F, T F मतलब ताप है, ठीक है, ताप का मान यहाँ पे दिया है। फिर से कैपिटल डब्ल्यू मतलब क्या है कि विलायक का भार है जो इतना है, फिर से 1000 इसमें होता है। और स्मॉल डब्ल्यू का मतलब है कि विलेय का भार कितना दिया है, इतना। तो जब हम इन सभी के मान को इसमें पुटअप करेंगे तो हमें मोलल अवनमन स्थिरांक निकल जाएगा। देखिए ज़्यादा क्वेश्चन ये हार्ड नहीं है, पर कहाँ हार्ड आ जाता है कि जिनको ये फॉर्मूला न पता हो। अब जिनको ये फॉर्मूला ही नहीं पता वो कैसे इसको हल कर पाएंगे, कैसे हल कर पाएंगे। अब मैं एक बात याद रखेंगे कि इस पर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत सारे पूछे गए हैं 2 नंबर में और 3 नंबर में। तो मैं यही कहूँगा बिल्कुल आप इसको तैयार रखेंगे, इस फॉर्मूले को तो रट जाइए अभी। अगर हम मान पुटअप करें तो समझिएगा के एफ is equal to, देखिए, एम का मान, एम का मान 1 इतना, ठीक है, 155। डेल टी का मान आ, कितना दिया है, टी एफ का मान जीरो पॉइंट साठ, ये हमने लिख दिया। फिर से कैपिटल डब्ल्यू का मान 100 दिया है, 100 हमने लिख दिया। फिर से थाउजेंड है तो 1000 हमने लिख दिया। फिर से स्मॉल डब्ल्यू का मान दिया है 1.822, ये हमने लिख दिया। बात समझ में आ रही है? आगे हम सॉल्व करते हैं। तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो देखिए इसको किस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। देखिए इसको हम बहुत तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, बट आसानी से हम कैसे सॉल्व करेंगे। चाहे तो हम एक जीरो से एक, दो जीरो से दो जीरो काट सकते हैं, या समझिएगा 155 हम लिख देते हैं। और देखिए ये जीरो पॉइंट साठ है ना, मतलब छः जीरो, अगर इसका 100 का हम गुणा कराते हैं तो ये जो पॉइंट में है ये टोटल 60 आ जाएगा, ठीक है। दो, आ, सौ, दो जीरो है ना, दो जीरो अगर इसमें गुणा करता है तो ये दशमलव दो अंक इधर आ जाता है, 60 हो जाएगा। आप गुणा करा के देख सकते हैं, ठीक है। इतना बेसिक है, इस पर आप क्या हम समझाएं। फिर से हज़ार है तो देखिए ये हज़ार है ना, तो तीन जीरो है, तो हज़ार से यदि हम इसमें गुणा कराते हैं तो तीन अंक ही है ना, तो ये भी तीन अंक दशमलव के इधर आ जाएगा। मतलब अगर हज़ार में हम गुणा कराते हैं 1.822 में तो ये 1822 हो जाएगा, ठीक है। अब आप आगे हम समझ लेते हैं। अब K F, K F equal to अगर 155 में हम 60 का गुणा कराते हैं तो कितना आ जाएगा, ये आप याद रखेंगे 9300 आ जाएगा और बटे 1822 हो जाएगा, ठीक है। ये बात आप याद रखेंगे। आप गुणा करा कर देख सकते हैं, ठीक है, इतना आ जाएगा। अब उसके बाद या तो आप आंसर यहीं पे छोड़ दें, ठीक है, या इसी को दशमलव के रूप में आप के एफ का मान लिख सकते हैं 5.01 फोर टू, इतना आपका आंसर आ जाएगा। तो इस बात को आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये आपका आंसर या तो आप यहाँ पे लिख दीजिए या इतना छोड़ दीजिएगा। आप दशमलव में क्या करेंगे, आप भाग देंगे तो आपको इतना आ जाएगा। मैं भाग नहीं दे रहा हूँ, ठीक है, मुझे आंसर पता है, मैंने डायरेक्ट लिख दिया है, ठीक है। आप चाहें तो भाग देकर भी लिख सकते हैं, बट, आ, मुझे कंफर्म है कि इतना आंसर आएगा। मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, मेरा काम है कि क्वेश्चन को समझाना, अदरवाइज ये गुणा भाग अगर नहीं आया आपको तो numerical तो आप सॉल्व कर ही नहीं पाएंगे। और आप क्लास ट्वेल्थ में हैं और मुझे विश्वास है कि आप इतना तो कर ही पाएंगे, इतना तो आपको आता ही होगा। तो मैं यही कहूँगा, यदि आपको समझ में आया है और इस वीडियो से कुछ आपको हेल्प मिला है तब जाकर वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे आपके भी फ़ायदे हैं और मेरा भी सपोर्ट हो जाएगा, मेरा भी फ़ायदा है। और आपका यही फ़ायदा है कि जो भी हम कंटेंट आगे numerical पे या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम वीडियो अपलोड करेंगे, वो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा।
ठीक है, तो इस बात को आपको विशेष कर ध्यान देना है। और numerical का आगे आप सीरीज पढ़ना चाहते हैं या आप हो सकता है कुछ दिन बाद ये वीडियो देख रहे हैं, तो देखिए numerical का तो ये तीन नंबर वाला है, इसी टाइप का बहुत सारे numerical हमने कराया हुआ है। डिस-, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में physics numerical और chemistry numerical का दो लिंक आपको मिलेगा, आप जाइए उस पर क्लिक करके अपने बेसिक टू हाई अपनी अच्छे तरीके से पढ़ाई कीजिए। और जो विद्यार्थी न्यू है वो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आगे आपको कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए, उस पर हम लाने का प्रयास करेंगे। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। स्क्रीनशॉट ले लीजिए।